नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं जहां भी होंगे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को p audio कंपनी के एक speaker का पूरा फुल डिटेल्स बताने वाला हूं विथ price के साथ। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, वीडियो को पूरा देखेगा, वीडियो को पूरा देखेगा तभी आप लोग को नॉलेज मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और मैं फर्स्ट टाइम ऐसा वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है जो आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। और जो भी दोस्त चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए ज़्यादा देरी न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये p audio कंपनी का speaker है और इसका मॉडल नंबर की बात करते हैं तो इसका मॉडल नंबर आपका बारह बी एम तीन सौ बी v3 मॉडल का है, ठीक है दोस्तों। ये तीन सौ वाट का speaker है। तो चलिए इसका डिटेल्स आप लोग को बताते हैं। इसका जो नॉमिनल डायमीटर है वो 305 mm है, यानी कि ये 12 इंच का speaker है, ठीक है दोस्तों। नॉमिनल इम्पीडेंस एट ओम है, ठीक है दोस्तों, ये एट ओम का speaker है। और नॉमिनल पावर हैंडलिंग जो है इसका 300 ए एस पावर है। तो दोस्तों p audio का कोई भी speaker ए एस पावर में आता है, ठीक है, जो कि इसका एक्चुअल पावर नहीं होता है। तो इसका एक्चुअल पावर निकालने के लिए दोस्तों हम लोगों को 1.3 से भाग देना होता है। अब जैसे ये 300 ए एस पावर में है, ठीक है, तो इसका आर एम एस पावर निकालने के लिए हमको 1.3 से भाग देना होगा, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग 300 में 1.3 से भाग देंगे तो 230 वाट का ये speaker आता है, ठीक है, आर एम एस पावर में। तो ये 300 वाट ए एस पावर में आता है और इसका आर एम एस पावर हो गया 230 वाट, ठीक है दोस्तों। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका जो कंटिन्यूस प्रोग्राम पावर कैपेसिटी है वो 600 वाट है, ये 600 वाट तक आराम से झेल सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है दोस्तों। सेंसिटिविटी की बात करें तो इसका 96 डीबी है, जो कि बहुत अच्छा है, ठीक है दोस्तों। फ्रिक्वेंसी रेंज की बात करें तो 45 हर्ट्ज से 3000 हर्ट्ज है, जो कि बहुत ही अच्छा दे रखा है 12 इंच के speaker में, ठीक है दोस्तों। वॉइस कॉल की बात करें तो इसका वॉइस कॉल छिहत्तर पॉइंट टू एम एम है, जो कि तीन इंच होता है, ठीक है दोस्तों। अब वॉइस कॉल मटेरियल की बात करें तो वॉइस कॉल मटेरियल इसका सी सी ए डब्ल्यू है। अब सी सी ए डब्ल्यू होता क्या है इसको समझिए, ठीक है दोस्तों। सी सी ए डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है कॉपर क्लाइड एल्यूमिनियम वायर, ठीक है दोस्तों, तांबे से ढका एल्यूमिनियम वायर, जो कि बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है दोस्तों। ये जल्दी जलता नहीं है, कटता नहीं है, बहुत ही अच्छा इसको वॉइस कॉल माना जाता है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों मैग्नेट मटेरियल के ऊपर, ठीक है दोस्तों। मैग्नेट मटेरियल यानी कि जो इसका चुंबक है वो फेराइट का है, ठीक है। और बास्केट मटेरियल जो इसका चेचिस है वो आपका एल्यूमिनियम का है, ठीक है। और सराउंड मटेरियल जो पर्दा के ऊपर चारों साइड जो लगा रहता है वो क्लोथ यानी कपड़े का है, ठीक है दोस्तों। और कोन मटेरियल, ठीक है, पर्दा जो है इसका वो पेपर का है यानी कागज़ का है, ठीक है दोस्तों। डस्ट कैप मटेरियल भी इसका पेपर का ही है यानी कागज़ का है, ठीक है। और स्पाइडर मटेरियल कॉटन का है, ठीक है दोस्तों, सिंगल वाला, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ तो आप लोग सपोर्ट कीजिए। और रही बात दोस्तों इसके price की, तो अगर आप ऑथोराइज्ड डीलर से लेते हैं तो ये आपको पाँच हज़ार से पचपन सौ के आसपास में मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग अमाउंट होता है, ठीक है। तो वो आप लोग देख लीजिएगा, तो ज़्यादा नहीं पाँच सौ हज़ार का डिफरेंट रहेगा, ठीक है दोस्तों। और मुझे उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को कुछ ना कुछ नॉलेज मिला होगा, ठीक है। अगर कहीं से कुछ छूट गया है, आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में सुधारने की कोशिश करूंगा। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों ये speaker किस चीज़ में यूज करेंगे हम लोग, ठीक है दोस्तों। तो फुल डिटेल्स जानने के बाद दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि ये speaker जैसे आपका लाइव प्रोग्राम हो गया, भजन कीर्तन हो गया, उसमें ये speaker बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा, ठीक है। और ये 230 वाट का speaker है। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको दो speaker में कौन सा एम्पलीफायर से चलाना है, चार speaker में कौन सा एम्पलीफायर से चलाना है, ठीक है दोस्तों। इसका जो आरएमएस पावर है वो 230 वाट है, ठीक है। आप दो speaker का कैलकुलेट कर लीजिए, चार speaker का कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। जितना भी इसका टोटल आरएमएस पावर आता है उस हिसाब से आप अपना एम्पलीफायर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और किसी भी एम्पलीफायर पे चलाते हैं तो जो भी एम्पलीफायर का जो मैक्सिमम पावर होता है वहाँ तक आप लोड दे सकते हैं। कोशिश कीजिए कि उससे थोड़ा कम लोड दे तो ज़्यादा अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये 230 वाट का speaker है, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप इसको लाइव प्रोग्राम में चला सकते हैं, डीजे में चला सकते हैं, लाइनर सब में भी चल जाएगा, लेकिन लाइव प्रोग्राम के लिए ये बेस्ट speaker है, ठीक है दोस्तों। भजन कीर्तन में भी ये आप लोगों को बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलूँगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।